MNT News Network में आपका स्वागत है। आज हम People's Party of India Democratic के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय बी डी बोरकर साहब के साथ है। PPID इस महीने में पटना बिहार में एक मूल निवासी चेतना रैली आयोजित कर रही है और उस चेतना रैली की तैयारी के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय बी डी बोरकर जगह जगह मीटिंगें ले रहे हैं। हम उनसे जानेंगे कि ये जो चेतना रैली है, मूल निवासी चेतना रैली है, इसका उद्देश्य क्या है और किस प्रकार की तैयारी है, क्या किस संदर्भ में ये रैली आयोजित की है। आ, sir, MNT News Network में आपका स्वागत है।
Thank you.
आ, ये जो रैली के लिए आप आ, मीटिंग अभी यहाँ पर अरेंज हुई है या जगह जगह आप जा रहे हैं, आ, मूल निवासी चेतना रैली, इस रैली के बारे में आप कुछ बताइए कि क्यों ये रैली आयोजित की है, क्या इसका पर्पस है,
देखिए, एज ए पॉलिटिकल पार्टी हम लोगों का ये मानना है कि ओपिनियन फॉर्मेशन जब तक हम नहीं करेंगे, जब तक लोगों को हम अपने विचार के नहीं बनाएंगे, तब तक उसका पॉलिटिकल कंसोलिडेशन नहीं हो सकता। और इसलिए पूरे देश में फूले आम्बेडकराइट जो पॉलिटिक्स है, इसके बारे में समाज को पता नहीं है और इस पॉलिटिक्स को करने की क्या ज़रूरत है, इसके माध्यम से उनके अधिकार कैसे मिल सकते हैं। अगर ये नहीं करने से पिछले सत्तर साल में जो अधिकार हमें नहीं मिले, आगे भी मिलने की संभावनाएं कम है। तो इसलिए अभी दिल्ली के इलेक्शन हुए, दिल्ली के इलेक्शन के बाद इमीडिएटली आने वाले अक्टूबर में बिहार में इलेक्शन होने जा रहे हैं। हमने देखा कि पिछले जितने भी इलेक्शंस में हम पार्टिसिपेट किए, हमें बहुत कम समय मिला उस इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो इसलिए हम चाहते हैं कि कम से कम छः सात आठ महीने हमें मिले और उस इलेक्शन में हम इफ़ेक्टिवली, उस इलेक्शन को इफ़ेक्टिवली लड़े। इसलिए मूल निवासी Bahujan समाज, जिसको फुले आम्बेडकराइट पॉलिटिक्स के बारे में जानकारी नहीं है, इस आंदोलन के बारे में जानकारी नहीं है, उन समग्र लोगों को इसमें हम इन्वॉल्व करना चाहते हैं और इसलिए इस रैली का नाम भी मूल निवासी चेतना रैली रखा गया है।
कब है रैली और कहाँ हो रही है?
ये रैली तेईस फरवरी को पटना में जो गांधी मैदान है उसमें इसका आयोजन किया है और इसमें पूरे इंडिया से पच्चीस हज़ार लोग पार्टिसिपेट करने वाले हैं।
आ, जैसे आपने बताया कि बिहार में अक्टूबर में इलेक्शन है और उस रैली, इस रैली, ये क्या ये रैली उस इलेक्शन की पूर्व तैयारी के संदर्भ में है या और भी इसके कोई पर्पस?
नहीं, ये ये मूल रूप से आ, उसकी पूर्व तैयारी का तो हिस्सा है ही, है? लेकिन फंडामेंटली ये जो आंदोलन है जो बाबा साहब का, फुले साहब का एंटायर आंदोलन है, इस आंदोलन की जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। और इसलिए हमारे बिहार के साथी ऑलरेडी उन्होंने ब्लॉक स्तर तक मतलब बॉडियों का गठन कर लिया है, जो कि दूसरे राज्यों में मुझे दिखाई नहीं देता, लीडरशिप उतनी इफेक्टिवली कर नहीं रही है। तो मुझे लगता है कि उनके माध्यम से उन्होंने ऑलरेडी काम शुरू कर दिया है और अपने अपने स्तर पे वो चेतना समाज जीवन में पैदा कर रहे हैं। तो जिस समाज में अगर चेतना पैदा हो जाएगी फुले आम्बेडकराइट आंदोलन के बारे में, तो मुझे ऐसा लगता है कि हम इस आंदोलन को बहुत ज़्यादा मात्रा में फैलाएंगे और इसके जो पॉलिटिकल गेन्स है वो हमारे समाज को मिलेंगे।
बिहार में आप रैली करने जा रहे हैं, आप बिहार जो राज्य है, आपके द्वारा जो पर्चे बांटे जा रहे हैं कि बिहार एक गए पैंतीस सौ वर्ष हो गए उस वक्त से इसकी एक इतिहास रहा है और ये सत्ता से वंचित है, यहाँ से लोग काफ़ी पिछड़े भी है। तो ऐसे स्टेट में आ, अभी नीतीश कुमार की जो सरकार है, आ, उनके तरफ से अभी अभी एक उन्होंने अपनी पार्टी, उनकी पार्टी के अंदर अति पिछड़े वर्गों के लिए अलग से कुछ कार्यक्रम उन्होंने पार्टी में लेने का कार्यक्रम शुरू किया है। तो ये सारे जो नीतीश कुमार और उनकी सरकार बिहार राज्य को लेकर जो भी कार्यक्रम लगा रहे हैं, उसके ऊपर आप क्या टिप्पणी करेंगे?
ये देखिए, पहली बात तो जो नीतीश कुमार जो है वो कास्ट पॉलिटिक्स कर रहा है और हम कास्ट को ख़त्म करना चाहते हैं। तो फंडामेंटली जो उसका जो कार्यक्रम है वो मूल निवासी Bahujan समाज के लोगों को फर्दर डिसइंटीग्रेट करने की दिशा में पॉलिटिक्स कर रहा है। मतलब बीच मुझे पता है उसने पहले, वैसे तो दलित शब्द को हमारी मान्यता नहीं है, लेकिन वहाँ बिहार में दलित आइडेंटिटी के तहत रामविलास पासवान वगैरह जो ये लोग हैं, लोगों को संगठित कर रहे थे और उसका पॉलिटिकल बेनिफिट ले रहे थे। लेकिन जब नीतीश कुमार बीजेपी के कैंप में गया और इसलिए उन्होंने दलित में महादलितों को अलग कर दिया और दलितों को अलग कर दिया, तो एक्चुअली सोसाइटी को फर्दर डिसइंटीग्रेट करने का काम वो कर रहा है। As against that we People's Party of India not only Dalit and Mahadalit, पर हम पूरे uh, मूल निवासी Bahujan समाज को इंटीग्रेट करना चाहते हैं, जो कि ब्राह्मणिकल फोर्सेस ने कॉन्शियसली कास्ट लाइन पे डिसइंटीग्रेट किया। हमारी ये मान्यता है कि कास्ट जो है ये पॉलिटिकल आइडेंटिटी है, न कि, और बाद में इसको सोशल आइडेंटिटी में आइडेंटिटी में पिरोया गया, लेकिन फंडामेंटली कास्ट ये पॉलिटिकल आइडेंटिटी है और इसलिए कास्ट में जो सोसाइटी डिवाइडेड है उस सोसाइटी को फर्दर डिवाइड करने का काम वो कर रहा है और हम इसको इंटीग्रेट करके मूल निवासी आइडेंटिटी के तहत इकट्ठा करना चाहते हैं।
जी, बिहार एक जो राज्य है वो राज्य की लोगों की क्या समस्या है, या भौगोलिक रूप से या सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से आपको क्या लगता है कौन से मुद्दे हैं आपके सामने जो बिहार राज्य को लेकर आप चिंतित है?
देखिए, बिहार में दोनों मुद्दे बहुत ज़्यादा मात्रा में छाए हुए हैं, सोशल बैकवर्डनेस और इकोनॉमिक बैकवर्डनेस। पॉलिटिकली बहुत अवेकन्ड स्टेट है, पॉलिटिकली अवेकन्ड है और इसलिए आप देखेंगे कि बिहार में कांग्रेस की सत्ता पिछले कई सालों से नहीं है, है? मतलब लालू ने पंद्रह साल कर लिया, अभी नीतीश ने दस साल कर लिया, पच्चीस साल से वो सत्ता में कांग्रेस जो है ब्राह्मणिकल पार्टी है वो सत्ता से बाहर है। लेकिन ये कास्ट कॉम्बिनेशन कर रहे हैं, कास्ट को जोड़ के राजनीति कर रहे हैं। कास्ट को जोड़ने से कास्ट खत्म नहीं होती, कास्ट को समूल नष्ट करना है तो अल्टरनेटिव आइडेंटिटी के ऊपर काम करना होगा, तो ये इम्पोर्टेंट है। तो आप ये देखेंगे कि उनकी सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा मात्रा में है। कास्ट रिडन सोसाइटी होने की वजह से लोगों का दमन हो रहा है कास्ट के आधार के ऊपर। रणवीर सेना नाम की एक सेना थी, उन्होंने हमारे कहीं गांव के गांव लोगों को भून डाले थे, अनटचेबल्स लोगों को। तो आप ये देखेंगे कि सोशल लेवल पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, इकोनॉमिक स्तर पे भी बहुत बड़े प्रॉब्लम है वहाँ। आज उस स्टेट को 25 साल में ओबीसी के लोगों ने in the name of backward classes राज तो किया, लेकिन उसका जो आर्थिक उभार होना चाहिए था वो राज्य का वो नहीं हुआ। इसलिए आप ये देखेंगे कि बिहार के जो शेड्यूल कास्ट है, जो शेड्यूल ट्राइब है, जो अदर बैकवर्ड क्लासेस के लोग जो है, ये अपनी रोजी रोटी के लिए दुनिया मतलब भारत के भिन्न भिन्न राज्यों में जाते हैं। वो आप देखेंगे कि पंजाब में एग्रीकल्चर लेबर की हैसियत में काम कर रहे हैं, लुधियाना में जो इंडस्ट्रियल लेबर में काम कर रहे हैं, महाराष्ट्र में वो बहुत ज़्यादा मात्रा में वो आए हुए हैं। तो आप ये देखेंगे कि जो उसका आर्थिक ढांचा बिहार सरकार ने जो मजबूत करना चाहिए था वो पिछले 25 साल में इन्होंने न किया, और जो ब्राह्मणिकल पार्टी थी उन्होंने तो करना ही नहीं था। तो इसलिए बिहार की आर्थिक और सामाजिक स्थिति बहुत ख़राब है।
अगर आप बिहार का, बिहार के लिए अगर आपकी पार्टी का एजेंडा या बिहार का एजेंडा के रूप में अगर देखना चाहे तो ऐसे कोई तीन या चार ऐसे कोई बड़े मुद्दे आप बताइए कि ऐसे कौन सा जो बात है कि जो बिहार का एजेंडा है।
बिहार में आप ये देखेंगे कि इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं है, बिहार बेसिकली जो है एग्रेरियन सोसाइटी है, तो एग्रीकल्चर सेक्टर में उनका उत्पादन बढ़ाने के लिए और उसको मार्केट मिला के देने के लिए हम काम करेंगे। जहाँ तक वहाँ की जो सोशल स्ट्रक्चर है, तो जैसे मैंने पहले पहले बताया कि सोशल स्ट्रक्चर में जो जाति जाति में दरिया आई हुई है, इसको हम मिटाने का काम करेंगे तो आप ये देखेंगे कि ये बहुत बड़ी फोर्स बनती है। और पॉलिटिकली अवेकन्ड स्टेट होने की वजह से अगर ये बात उनकी समझ में आ गई कि हम अलग अलग लोग नहीं हैं, हम इस देश के मूल निवासी हैं और इसलिए इस देश में राज हमारा होगा, तो मुझे लगता है कि फिर उनकी जो सोशल प्रॉब्लम्स है, जो डिसहारमोनी की प्रॉब्लम है, जो कास्ट रिडन सोसाइटी की प्रॉब्लम, वो ख़त्म कर दी जा सकती है। और इकोनॉमिक सेक्टर में जैसे मैंने बताया कि उसको इंडस्ट्रियलाइज करने की हमारी पहल होगी, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में इंडस्ट्रीज़ खड़ी करनी होगी और इंडस्ट्रीज़ को खड़ी करने के लिए जो भी support as a party if comes in power, जो भी एज ए स्टेट पावर हमको देना पड़ेगा, वो सब सपोर्ट हम उनको देंगे।
जैसे आपने बताया कि पंद्रह साल लालू प्रसाद यादव ने राज किया, दस साल नीतीश कुमार ने राज किया है, मतलब अभी उनका नवंबर में समाप्त हो रही है उनकी टेन्योर। तो इतने ये तो दोनों भी लीडर्स पिछड़े तबकों से आए हुए हैं और बिहार में कर्पूरी ठाकुर और ऐसे काफ़ी नेता है जो पिछड़े वर्ग से आए हुए थे। तो ऐसे पिछड़े वर्ग की जिनकी लीडरशिप है पॉलिटिकल सेटअप में, उनके होते हुए आप एक अलग पार्टी इस राज्य में कैसे स्थापित होंगे?
आप ये देखिए कि वो पार्टी बेसिकली जो सोशलिस्ट मूवमेंट से निकली हुई है, सभी जो लीडर आपको नज़र आते हैं, रामविलास पासवान हो, नीतीश कुमार हो या लालू यादव हो, ये एक सोशलिस्ट मूवमेंट से निकले हुए लोग हैं। तो इनका जो माइंड सेट है ना कि सोशलिज्म से हम इस देश में अपने लोगों का कल्याण करेंगे। सोच तो सोशलिज्म, आइडियल सोशलिज्म के बारे में अगर सोचते हैं तो अब तक तो ये उन्होंने कर लेना चाहिए था पच्चीस साल is too big a time, क्योंकि सोशलिज्म तो यही कहता है कि इस देश की संपत्ति को इस देश की जनता से डिवाइड करो और पर कैपिटा जितना आता है उनको दे दो। तो सरकारी तिजोरी से उन्होंने उस ढंग का उन्होंने वितरण करना चाहिए था, मतलब उस उन, उन सेक्शन के लोगों को उनके कम्युनिटी के अनुपात में उनको फाइनेंशियल अरेंजमेंट्स करनी चाहिए थी, लेकिन इन लोगों ने नहीं किया। ये वही ढर्रा चला है जो ब्राह्मणों ने, जो ब्राह्मणिकल पॉलिटिकल पार्टियाँ है जिसमें बीजेपी और कांग्रेस है, उन्होंने जैसे स्टेट चलाया उसी ढंग से कास्ट के आधार के ऊपर ये स्टेट चला रहे और कास्ट में आपस में वैमनस्य पैदा कर रहे हैं। अभी ये फिलहाल जो आप जो बता रहे थे कि इन्होंने ये महादलित वाला चक्कर चलाया, वो पहले भी चलाया था उन्होंने, हाँ? तो इसका इसका मतलब क्या है? वो अति पिछड़ा मतलब उसको महादलित बोलता है, हाँ?
अति पिछड़े वाला,
दलितों में महादलित और पिछड़ों में अत, अति पिछड़ा।
अति पिछड़ा।
ये जो इनका जो कार्यक्रम है तो ये ये बकवासबाजी है। और दूसरी इम्पोर्टेंट बात है कि ये, ये खुद पिछड़ा है तो अति पिछड़ों का कैसे कल्याण करेगा ये? और करना था तो इतने दस साल में क्या किया उसने? इनकी भावनाएं नहीं है, इनकी भावनाएं उनका पॉलिटिकल दोहन करने की भावना है, इनको रिसोर्सफुल बनाने की भावना नहीं है। इस बैकग्राउंड में हमें बहुत ज़्यादा स्कोप है उस स्टेट में अपनी बात को आगे बढ़ाने का।
जब भी इलेक्शन आता है नीतीश कुमार ये बोलते रहते हैं कि ये बिहार जो है गरीबी राज, गरीब राज्य है और उसको केंद्र से आ, स्पेशल जो पै, एक पैकेज होता है गरीब राज्यों के लिए, स्पेशल राज्य मतलब विशेष राज्य का दर्जा है, और जब भी इलेक्शन आता है तो वो ऐसी मांगे उठाते रहते हैं। बीजेपी भी उनके साथ है। तो आपको क्या लगता है कि आने वाले समय में बीजेपी और नीतीश कुमार आ, चुनाव लड़ेंगे या कैसे साथ में लड़ेंगे या अलग अलग लड़ सकते हैं? या उन
नहीं, वो मिलके लड़ने वाले हैं वो इलेक्शन, है? वो अलग अलग नहीं लड़ेंगे। अलग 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 लड़ेंगे तो उनको डर है कि वो जो विरोधी पार्टियां हैं वो सत्ता में आ जाएगी करके, तो साथ में लड़ने वाले हैं, ये पक्का है।
तो ये जो बीजेपी को जो अभी हार मिली, आ, उनका जो चुनावी एजेंडा रहता है मुद्दा, उसको लेकर क्या बिहार में उनको सेटबैक नहीं मिल सकता है?
नहीं नहीं, उनको सेटबैक मिलने की संभावनाएं हैं, लेकिन फिर भी वो साथ में लड़ेंगे, उनको डेफिनेटली सेटबैक मिलेगा, क्योंकि मैं घूम रहा हूँ देश में, देश का मूड बहुत बदल रहा है, है? और सो मच सो कि बैकवर्ड क्लासेस के लोगों को तो ये धर्म की राजनीति, आ, जो देश को हिंदू मुस्लिम लाइन पे डिवाइड कर रहे हैं, ये तो बैकवर्ड क्लासेस को बिल्कुल ठीक नहीं लग रही है। लेकिन सो कॉल्ड फॉरवर्ड क्लासेस में भी कुछ ऐसे लोग हैं, उनको ये धर्म की राजनीति ठीक नहीं लगती। उनको भी लगता है कि इससे देश डिवाइड हो जाएगा और जो भारत की संविधान में unity and integrity of the nations जो प्रियम्बल में लिखा है वो हम उसको ये दरार गिरा रहे हैं। तो बीजेपी को आने वाले दिनों में बहुत एडवर्सली इलेक्टोरेट को फेस करना पड़ेगा।
सर, ये जो तेईस फरवरी की जो आपकी रैली है उसको लेकर आप हमारे चैनल के माध्यम से लोगों को या आपके समर्थकों को क्या बताना चाहेंगे?
हमारे साथियों से और हमारे समाज को ये अपील करना चाहता हूँ कि उन्होंने कांग्रेस की सत्ता देखी, उन्होंने बीजेपी की भी सत्ता देखी, उन्होंने जो बैकवर्ड क्लासेस से स्पेशली अदर बैकवर्ड क्लासेस के जो लीडर निकले सोशलिस्ट मूवमेंट से, उन्होंने भी राज्य को चलाया, लेकिन वो राज्य की स्थिति, आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति नहीं बदल पाए। मेरा मैसेज उनको ये है कि उन्होंने मूल निवासी आइडेंटिटी के तहत इकट्ठा आना है और इस आइडेंटिटी पर जो PPID जो काम कर रही है उसको समर्थन देना है और PPID की सत्ता बिहार में लाना है, तो उनका जो भविष्य है, है इसमें उनका उज्जवल रहेगा। और मैं उनसे फिर से अपील करता हूँ कि वो इस दिशा में सीरियसली सोचे।
ये है माननीय बी डी बोरकर साहब जिनसे हमने बात की। अब ये People's Party of India Democratic की ओर से जो 23 फरवरी को पटना में गांधी मैदान पर जो रैली हो रही है, मूल निवासी चेतना रैली, उस रैली के संदर्भ में देश भर में मीटिंग कर रहे हैं। ये जो मूल निवासी चेतना रैली है, उन्होंने कहा कि इसका जो ऑब्जेक्टिव है, उस जिसका जो उद्देश्य है, ये बिहार में जो जातीय चेतना है, जाति की जो मानसिकता है, जाति को ख़त्म करके, जाति की मानसिकता को ख़त्म करके मूल निवासी चेतना के तहत लोगों को इकट्ठा करना, और इसी माध्यम से अगर लोग इकट्ठा हुए तो इसी माध्यम से वो बिहार जो जिसे बार बार गरीब राज्य कहा जाता है, या बिहार की जो समस्या है सामाजिक और आर्थिक दृष्टि से, वो समस्याएं वो ख़त्म कर सकते हैं। देखते रहिए MNT News Network. जय भीम, जय मूल निवासी।